Hari Om. मन से मुक्ति ही मुक्ति कहला जाती है, जो मन से मुक्त हो गए हैं। इसी वाणी में आपको बहुत अच्छा सूत्र मिल जाएगा हमारे ज्ञान का। मुक्ति का मतलब क्या है, साल्वेशन का मतलब क्या है, जिसे निर्वाण भी कहा जाता है, ऐसी अवस्था कैसे प्राप्त हो। मैंने जब Dada Lakshmi Bhagwan जी को देखा था और उनका ज्ञान सुना था, मैंने बोला था, सबको डिक्लेयर करा था, अभी दुनिया के सारे गुरुओं को मेरे सामने ले आओ, कोई मुझे निर्वाण नहीं दिला सकता, मुझे इसी गुरु के पास सब कुछ मिल गया है। एक हस्बैंड होता है, उसके पास पैसा नहीं है, काम नहीं करता है, या थोड़ा पैसा है, दूसरे के हस्बैंड के पास ज़्यादा है, फिर तुम वो सोचते हो अरे अरे उसका तो ज़्यादा। ऐसे ही गुरुओं के साथ भी लोग करते हैं, अरे जहाँ तुम्हें रखा है तुम उसी से पार हो जाओ। अभी देखेंगे इनके पास तो ज़्यादा, हमें भेजा ही नहीं कहीं और। हाँ, भाग्यशाली हैं कि हम भटके ही नहीं, satsang के ग्रुप में भी नहीं भटके हैं कि इस दादी के पास उस दादी के पास इधर उधर नहीं, जहाँ जैसे जो मेरे गुरु ने मेरे साथ करा बस उसी को देखती रही, उसी परीक्षाओं को पास होती गई। और आगे देखो आज आपको सुनाने के काबिल हूँ। मेरे गुरु ने मुझे अर्श से फर्श से अर्श तक पहुँचाया है, शून्य से शिखर तक पहुंचाया है। और भी कितने अनुभव हैं उनके, मैंने तो एक ही बार ही दिया था अपने गुरु के साथ जो मेरा आत्मज्ञान का, और भी कभी मौका मिला तो दूंगी, शायद कितने जाग जाते हैं उसमें से। जैसे भगवान जी ने हमें सातों चक्कर के बारे में बताया, तो एक वो दूसरा रजिस्टर था बहुत बड़ा, जिसमें भगवान जी ने खुद हमें एक एक चक्कर के स्वाधिष्ठान, मूलाधार, मणिपुर, हृदय चक्र, विशुद्ध कंठ, आज्ञा चक्र, क्राउन चक्र, ये सात चक्कर हैं। अभी जिस जिस चक्कर पर ये गति कर रही है, मूवमेंट हो रही है, और उसी चक्कर के मुताबिक हमारी वासनाएं और इच्छाएं होती हैं। सपोज मैं satsang में आई तो अगर मैं पहले चक्कर से हूँ तो मेरे में इतनी जिज्ञासा नहीं आएगी। अगर बहुत पुण्यशाली धन लेके आई हूँ गुरुओं का, तो शायद मैं उसी में ही वशिष्ठ और विश्वामित्र की तरह देखूंगी कि उसने साठ हजार तपस्या करी विश्वामित्र ने, तो भी इतनी इतनी ताकत नहीं थी जो आधी से आधी घड़ी satsang की वशिष्ठ जो राम के गुरु थे उन्होंने बताया। तो मैंने इस तरफ ज़्यादा ध्यान दिया। जहाँ आप खुद ही देख सकते हैं कि मेरी इच्छा वासनाएं कहाँ तक हैं, कपड़ों में है, दूसरों के जहाँ इधर उधर घूमने की है, भटकने की है। हमने सिर्फ एक ही काम वासना को ही वासना समझा हुआ था। भगवान जी ने आके हमें बताया वासनाएं कितनी किस्म की हैं, तो इधर से भी हमें पता चलेगा तो फिर हम उसको रोकने की कोशिश करेंगे।
गुरु की, गुरु अंदर बैठ जाता है, फिर वो हमारा अंदर से काम करता है। यही गुरु अंदर आत्मा से मिलके काम करता है, बाहर तो हमें मर्यादा रखने के लिए रखा गया है। फिर वहाँ से काम हो जाता है। फिर जैसे ही हम सोचते हैं कि मुझे ये अंतिम जन्म करना है भगवान जी के होते होते, तो मेरी इच्छाएं वासनाओं की तरफ भी ध्यान दूंगी, मैं उनको भी कम करने में लगूंगी। सारा खान पीन पे जो ध्यान नहीं देते हैं, सात्विक आहार नहीं रखते हैं, रजोगुण खाना खाते हैं और सारा टाइम सोचते हैं मैं हट्टा कट्टा रहूं, मैं शरीर मेरा ऐसा रहे, मेरा ये रहे। satsang में आने के बाद भी अगर वो वैसा ही सोच रहा है, मैं संसार की बातें नहीं कर रही हूँ, हम सतयुगी आत्माएं हैं, हम भगवान जी के ज्ञान से हम देख रहे हैं। मैं बहुत सुंदर दिखूं, मैं अच्छे कपड़े पहनूं, ये सब बातें जो है पहला चक्र होता है रूट चक्कर, उधर से आई है, जो हमको ये ख़त्म करनी है। आप मानोगे नहीं, मुझे नहीं पता मैं कौन से चक्कर में थी जब मैं आ, आई हूँ satsang में। धीरे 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 जो मेरे पास हीरे के सोने के ओम थे, ये थे, वो भी फेंक दिए थे मैंने। मेरे मम्मी जो बोलते थे क्या हो गया इसको, लोग समझेंगे इसके पास किस ससुराल में गई है, कहाँ गई है, इसके पास धन दौलत नहीं है। तो मैं बोलती थी मामा मीरा ने तो सब, उसके पास तो इतने महल थे, उसने तुलसी की माला पहन ली थी रुद्राक्ष की, और बस उसी में लग गई, ये कैसे हो सकता है। सब कुछ फेंक दिया था। हमारे से हमारे बड़े लोगों ने भी सीखा कि ये क्या है, हम क्या दस दस अंगूठियाँ, बैंगल्स और सोने की चेनें पहन के घूम रहे हैं, फिर बाजार में जाओगे तो चेन छीनने का डर भी होगा, तुलसी की माला कोई लेगा ही नहीं, तो ये कैसे हो सकता है। फिर जिसमें यही वासना रहेगी कि मैं अच्छी लगूं, अच्छी दिखूं, अच्छे कपड़े पहनूं, अच्छा ये करूं, तो आप खुद सोचिए वो इंसान रूट चक्कर माना मूलाधार चक्कर में है, अगर वो अंतिम समय उसकी यही ख्वाहिश होती है तो बताइए कौन सा जन्म मिलेगा उसको। इसलिए इसको इससे मुक्त होना पड़ेगा। मुझे नहीं पता आज कौन-कौन सुन रहे हैं, पुराने से पुराने योगी भी भगवान के किसके देश में है मुझे पता नहीं है, कितनों ने जाना भी होगा और छोड़ने में तकलीफ हुई होगी, छूटा भी नहीं होगा, उम्र बढ़ गई होगी। इसी में से जानना है कि मुझे खान पान में, पवित्रता में कैसे जीवन जीना है, कि बाहर का नहीं खाना है जिससे बुद्धि पवित्र रहेगी, संग कौन सा रखना है पवित्र, पढ़ना क्या है, देखना क्या है, खाना क्या है, पीना क्या है, घूमना क्या है। कुछ भी बुरा नहीं है जो dada bhagwan ने बताया, खाओ पियो घूमो कुछ, लेकिन हम उसी में अटक जाते हैं। हमें कमल के पत्ते की तरह रहने को बोला गया है। हम इस ज्ञान को अच्छी तरह समझ लें। श्राद्धों के दिन चल रहे हैं कि dada bhagwan ने बोला तुम एक आत्मा हो, तुम ये शरीर नहीं हो, नाम रूप नहीं हो। मुझे हिसाब करने के लिए भेजा गया है धरती पर थोड़े सालों के लिए, इतने श्वास दिए हैं मुझे और लेन देन करने के लिए भेजा गया है। अगर मैंने ये साड़ी पहनी है और बोलूँ मैं मेरी सी साड़ी है, मैं ही साड़ी हूँ, तो हो सकता है पॉसिबल।
और मैं इन्हीं बातों में लगी रहूं कि मैं मेरी सुंदर दिखूं, पार्टी में जाऊं, ऐसे देखूं, ऐसे लगे, इन सब चीज़ों में पढ़ते पढ़ते फिर ज्ञान में अगर आए हैं तो मैंने उस मैं को तो देखा ही नहीं। आत्मा बीमार पड़ी हुई है चौरासी लाख योनियों से, मन मरा पड़ा है चौरासी लाख योनियों से, सिर्फ शरीर सुंदर लगना चाहिए। वो ज्ञान में कैसे आता? अभी इस चक्र पर जो अटका है, आप लोग तो नहीं होंगे जो भगवान जी के पुराने बच्चे हैं, चाहे नए हैं, लगता नहीं है मुझे, तभी तो आप पहुंचे हो इधर। हक वाला क्यों भगवान जी ने बोला? तो अभी इसमें से निकलना होगा, रूट चक्कर से, इस वासना से, तभी वो दूसरे चक्कर पर आएगा। दूसरा चक्कर आ जाता है स्वादिष्ठान चक्कर, नाभि के नीचे हैं ये दो चक्कर हमारे। ऋषि मुनियों ने बहुत मेहनतें करी हैं, लेकिन हमें बना बनाया मक्खन मिला है Dada Lakshmi Bhagwan जी से, हमें कोई मेहनत नहीं करनी पड़ी है। और स्वादिष्ठान चक्कर होता है सिर्फ सेक्स का, इसको स्वाद चक्कर भी कहा गया है। स्वाद लेना, ये खा लूं वो खा लूं, स्वाद ही स्वाद लेता है, वो रजोगुणी है। जैसा खाना खाओगे फिर उसमें सेक्स की डिजायर भी होगी, इधर उधर भटकता रहेगी आत्मा सारी। तो यही तो पवित्रता दिखाते हैं। फिर satsang में आके पहले पवित्र आहार खाइए। मुझे तो मालूम नहीं है, मैं जिस घर से आई थी वहाँ लहसुन प्याज भी नहीं दिया गया था कभी, मुझे मालूम नहीं है। अभी तो बोलते इतना ज़रूरी है खाना, अपने हार्ट को ठीक रखना, ये करना, फिर भी हम नवरात्रों में चतुर्मास में छोड़ देते हैं, लेकिन हमने बचपन से नहीं खाया। मैं जब सर्दियों में ग्रीन ऑनियन आता है तो वो उसको थोड़ा ले लेती हूँ, अदरवाइज़ अभी टेस्ट ही नहीं है, कैसे खाएं ना। और गार्लिक पल्स ले लेते हैं अगर खाना पड़े, हार्ट के लिए रखना तो है ना शरीर। अभी स्वादिष्ठान चक्र माना स्वाद चक्कर, इसी में इंसान की आत्मा चली जाती है। अंतिम समय उसकी ये इच्छा रहती है शरीर की और स्वादों की, शरीर का भी स्वाद लेने की, कितनों की कैसी कैसी वासनाएं होती हैं। बताइए आपको क्या लगता है कि उसका जन्म कैसा होगा? बोला था ना भगवान जी ने, शायद मुझे दो पार्ट बनाने पड़ेंगे तो सात चक्कर पूरे नहीं आएंगे, तीन दे देती हूँ आज, तीन या दो दे देती हूँ। अंत समय जो स्त्री चिमरे वो वेश्या के घर जन्म आए, अंत समय जो पैसा सिमरे वो सांप के घर जन्म ले, अंत समय जो घर सिमरे वो प्रेत योनि में आए, अंत समय जो बेटा सिमरे वो सुअर के घर आए। ये क्यों बनाए हैं सारे कि हमारा ध्यान इधर उधर नहीं हो। कुदरत हमारी इच्छा का सम्मान करती है, फ्री विल दी है उसने। फिर हम कितने भाग्यशाली हैं तो हमें भगवान जी मिले। पूरे जीवन हमने सिर्फ सेक्स की चेतना सेक्स में रही तो फिर उसका जन्म उसी चेतना उसी में जाएगी जहाँ सिर्फ सेक्स सेक्स होगा।
कितना बुरा लगता है ये सोचते हुए, हमारी डिज़ायर्स पूरी की जा रही हैं जो हम सोच रहे हैं, क्योंकि हमारा अपने पे कंट्रोल ही नहीं था, हमें कोई गुरु नहीं मिला था। अभी इसी जीवन में होश पूर्वक, होश पूर्वक बोलते हैं, जैसे बुद्ध जीते थे, होश पूर्वक dada bhagwan जीते थे। बुद्ध को भी कांटा चुभता है, मुझे भी चुभता है, मैं चिल्लाऊंगी ओ, और बुद्ध चुपके से उठा देंगे। वो पहले से शरीर से अलग हैं। हम अभी होश पूर्वक जिए, चाहे आज सुन रहे हो, आज से भी अभी मालूम नहीं है कब तक हम हैं इस धरती पर। हम होश पूर्वक खाना पीना, घूमना, बात करना, मिक्स कर्म नहीं बन जाए और होश पूर्वक जिए। इसे कुंडलनी जागरण भी कहते हैं। और कई लोग अजपा जाप कर कर के कर कर के इस चेतना को ऊपर उठाते हैं, और हमें तो पीएचडी का प्रोफेसर मिला, तो फिर हम क्यों नहीं ऐसा करें। नीचे के चक्रों से धीरे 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 हम ऊपर की तरफ आए। हम भगवान जी नहीं बोलते कि एकदम से त्याग कर दो, बहुत मुश्किल होता है। प्यार से छूटो छूटो छूटो, अपने ही मन को बोलो मुझे छूटना है इससे। धीरे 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 फल जो पक जाता है वो वृक्ष से खुद ही गिर जाता है। ऐसे हम धीरे धीरे हम उठ जाएंगे। अभी है तीसरा चक्र, मणिपुर चक्र। ये चक्र है पद, प्रतिष्ठा, वासना, कामनी, कांचन, कीर्ति की। इसमें मेरा डेजिग्नेशन ऐसा हो, मैं डॉक्टर, मैं इंजीनियर, मैं ये, कई लोग एक्स लगा देते हैं। मेरे फादर एमएलए थे, तो जब वो बाद में एक्स एमएलए का बोर्ड लगाते थे बाहर, तो मैं बोलती क्यों कर रहे हो, अभी इसमें अटके रहोगे। रिटायर होने के बाद लोग उसमें अटक जाते हैं, नेम प्लेट में क्या-क्या लगा देते हैं। तो ये मैं वाला है तीसरा चक्र। इस चक्र पर जो जाएगा तो बताइए क्या गति होगी, क्या उसको बहुत पैसा दिया जाएगा, बहुत इज्जत दी जाएगी, क्या होगा? हम मनुष्य को भगवान ने अपने जैसे बनाया, इसलिए गुरु भी दिया। हमारे में क्राउन चक्कर, सातवें चक्र तक जाने की संभावना थी, लेकिन संग दोष, कोई सत्पुरुष नहीं मिले, मेरे भगवान जी लोगों को नहीं मिले और वो उसमें ही अटके रहे। इस चक्कर से बार बार आ रहे हैं, कोई चीफ मिनिस्टर बन जाएगा, गवर्नर बन जाएगा, पॉलिटिशियन, राजनीतिक, सब में आएगा तो सही ना, मुक्त तो नहीं हुआ ना। फिर जो शोषण करके, जो ब्लैक मनी, धोखेबाजियों से पैसा कमाते हैं, फिर वो क्या सांप की योनि में मनुष्य जन्म में होते हुए फिर वो सांप योनि में भी जा सकते हैं। जो इंसान ऑफिस में इधर उधर आजकल लोगों का शोषण कर रहा है, धोखे से पैसा कमा रहा है, तो वो डस रहा है, तो वो डसने वाली योनि में ही जाएगा। धीरे धीरे हमें इसमें से निकलना है। हम सबको ब्लेस करें कि हमें भगवान जी के बच्चे हैं, हमारा कुटुंब है, हम किसी को भी गिरने नहीं देंगे। अभी आ गया चौथा चक्कर, मैं और मेरा, मेरा बेटा, मेरा पति, मेरा घर, मेरा ये। ज्यादातर लोग हृदय पर जी रहे हैं, वो हृदय चक्र चौथा चक्कर है और उसी में रह जाते हैं।
नीचे भी जी रहे हैं और एक साथ कितने चक्रों की वासना लेके भी लोग जी रहे हैं। जहाँ तक इंसान ने सत्तर साल तक का यात्रा कर ली, जिस चक्र पर वो अटका रहा, फिर उसके इर्द गिर्द ही उसके प्राण निकलते हैं और उसी के हिसाब जब मृत्यु होती है तो फिर उसके मुताबिक आपका अगला जन्म तय होता है। मैंने हृदय चक्र तक बताया है, कल तीसरे लास्ट तीन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, मिस नहीं करना, उसके बारे में बताएंगे। और हम सब प्रे करें कि हम ऐसे में नहीं अटके, मैं मेरा में नहीं, मैं एक आत्मा हूँ, dada bhagwan के ज्ञान को लगाएं और हम खुशी खुशी से इस दुनिया से विदा हो जाएंगे। खूब सारे आशीर्वाद। Hari Om.